हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप नमक से कैसे आप प्रेग्नेंसी टेस्ट कर सकते हैं घर पर ही, बिना किट के नमक से कैसे आप टेस्ट करेंगे, पूरा आपको डिटेल्स में वीडियो बताऊंगी कैसे आपको करना है, किस टाइम करना है और कौन सी यूरिन से करना है, सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो देखिए, अगर आप वीडियो पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह की प्रेगनेंसी टिप्स से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। मैं आपको आज लाइव करके दिखाने वाली हूँ। देखिए, एक नौ बिना प्रेग्नेंट लेडीज़ का यूरिन है और एक प्रेग्नेंट लेडीज़ का यूरिन है, तो दोनों से आज मैं टेस्ट करके दिखाने वाली हूँ आपको कि आ, ये कितना परसेंट सही है और कितना परसेंट सही नहीं है। ठीक है, लाइव करके दिखाऊंगी। आपने बहुत सारी वीडियो देखी होंगी यूट्यूब पे, नमक से टेस्ट करते हैं और बताते हैं कि इस तरह से अगर बबल्स आ जाते हैं तो ये, अगर प्रेग्नेंट लेडीज़ के यूरिन में बबल्स आ रहे हैं तो वो प्रेग्नेंट है, और अगर बबल्स नहीं आ रहे हैं तो वो प्रेग्नेंट नहीं है। आपने सुना होगा ऐसा कुछ। तो आज आपको लाइव मैं करके दिखा रही हूँ कि क्या कितना परसेंट ये सही है और कितना परसेंट सही नहीं है। ठीक है, तो वीडियो को ज़रूर आपको पूरा वॉच करना है, तभी आपको पूरी जानकारी होगी। और प्लीज़ कोई भी कमेंट बिना वीडियो को देखे मत करिएगा, क्योंकि वीडियो को पहले पूरा देखिएगा तभी आप कोई कमेंट करिएगा। तो आपको आज लाइव करके दिखाऊंगी आपके सामने। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आपको यूरिन कौन सी लेनी है। आपको देखिए, सुबह की बासी जो यूरिन होती है, जब आप सुबह उठते हैं तो जो सबसे पहले आपकी यूरिन होती है, आपको वो यूरिन लेना है, उसी से ही प्रेगनेंसी टेस्ट करना है। ठीक है, यूरिन आपको बासी लेना होता है, चाहे आप किट से करिए चाहे आप किस कैसे भी करिए, यूरिन बासी अगर सुबह की लेंगे तो उससे ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो आप जब सुबह उठती हैं तो बासी यूरिन को आप लेके रख लीजिए किसी बेकार से बर्तन में जिससे आप यूज़ कर सकें। उसके बाद आप किट से कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दूंगी, फ़िलहाल अभी बता देते हैं। और इसको आपको कब यूज़ करना है, मतलब कब आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करना है। जब आप पीरियड से मिस होते हैं, जब आपका पीरियड मिस हो जाता है उसके पाँच छः दिन ऊपर हो जाना चाहिए, उसके बाद आप जो है इसको यूज़ करिएगा। जब आप पीरियड मिस हो जाती हैं, प्रेग्नेंट होते हैं, आपके यूरिन में एक एच सी जी नाम का हार्मोन्स होता है जो रिलीज़ होता है, जिससे कि आप आ, पता लगा सकते हैं, उसी से ही पता चलता है कि आपको प्रेग्नेंट है नहीं है। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ। तो चलिए प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं कि कैसा रिजल्ट आता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक ले लेती हूँ और ये देखिए मैं डाल देती हूँ जो प्रेग्नेंट नहीं है लेडीज़ उस यूरिन में। ठीक है, तो मैंने इसमें डाल दिया है।
अब आप देखिए इसमें कोई भी बदलाव आपको नहीं नज़र आ रहा है, ठीक है, कोई भी बदलाव आपको दिख नहीं रहा है। और अब मैं ये चीज़ इसमें ही करती हूँ, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ का यूरिन है इसमें डाल देती हूँ। तो ये देखिए आपको इसमें भी कोई बदलाव नज़र नहीं आ रहा है ना, देख सकते हैं इसमें कोई भी बदलाव नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। ये देखिए ना इसमें कोई बदलाव है और ना ही इसमें कोई बदलाव है। अब मैं आपको बताती हूँ कि वो लोग क्या करते हैं, ठीक है। लाइव दिखाते हैं आपको और दिखाते हैं, एक में और नमक डाल के दिखाते हैं और बताते हैं कि इसमें कोई बदलाव नहीं है। दूसरे में नमक डालते हैं बट उसमें नमक में पहले ही कुछ ना कुछ मिला लेते हैं, जैसे कि या फिर सोडा मिलाते हैं या फिर थोड़ा सा मतलब इनो मिलाते हैं। मैं भी आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा इनो डालकर, ठीक है। यहाँ पे मैंने चम्मच में थोड़ा सा इनो डाल ले रही हूँ, ठीक है। वो लोग भी नमक में क्या करते हैं, थोड़ा सा इनो डाल देते हैं। अब मैं इसको डालती हूँ और ये देखिए अब इसमें बदलाव दिख रहा है, ठीक है, बबल्स आना, आना शुरू हो गए हैं। और ये वाली में देखिए कोई भी बबल्स नहीं आ रहा है और इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें बबल्स दिख रहे हैं, ठीक है। मैं आपको दिखा देती हूँ, देख सकते हैं किनारे किनारे कितने सारे बबल्स हैं। और इसी तरह से वो लोग भी दिखाते हैं कि हाँ जो प्रेग्नेंट लेडीज़ का यूरिन है उसमें बताते हैं कि बहुत सारे बबल्स आ जाते हैं तो वो प्रेग्नेंट है, और जो नहीं प्रेग्नेंट है उसका बबल्स नहीं आते हैं। देखिए उसमें नमक भी नहीं घुला, ऐसा दिखाते हैं। देखिए नमक ऐसे ही है और इसमें देखिए कितने बबल्स हैं, ये देखिए। और बबल्स क्यों आए हैं वो मैंने आपको दिखा दिया कि बबल्स क्यों आते हैं। वो लोग क्या करती हैं, फेक दिखाते हैं प्रेग्नेंसी टेस्ट की इस तरह से आप करेंगे तो आप प्रेग्नेंसी टेस्ट कर सकते हैं। मैं आपको सबसे बढ़िया रिजल्ट बताती हूँ, सबसे बढ़िया ऑप्शन है आपके पास। आजकल किट किट से चेक चल रहा है कि किट से आप चेक कर सकते हैं। तो आप देखिए प्रेगनेंसी जब आपकी कंसीव होती है तो आपके अंदर कुछ लक्षण भी होते हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। और इसके सिवा आप प्रेगनेंसी किट जो आती है उससे भी प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकते हैं। देखिए ये जो फेक वीडियो होती हैं उनके चक्कर में ना पड़ के आप अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करना है तो आप किट से कर लीजिए, वरना आप हॉस्पिटल जाके वहाँ हॉस्पिटल में चेक करते हैं, वो बता देंगे आपकी यूरिन से, तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। यूरिन से कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप इस तरह से मतलब इस तरह से जो लोग वीडियो बनाते हैं जो गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो वो ठीक बिल्कुल भी नहीं है। मैंने आप लोग के सामने लाइव करके दिखाया, आप लोग ने खुद देखा है कि मैंने जब नमक डाला कोई भी इसमें इफ़ेक्ट नहीं नज़र आया। और जब मैंने देखिए इनो डाला है तो इसमें कितने बबल्स दिख रहे हैं, देखा ही है आपने। तो बस यही कहना चाहती हूँ कि फालतू की चीज़ों में ना पड़ के आप सीधे किट से ही चेक कर सकते हैं। किट मार्केट में आती है, फिफ्टी रुपीज़ की आती है, इससे ज़्यादा की भी आती है, तो आप किट से नॉर्मली चेक कर सकते हैं। किट से आपको कैसे चेक करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको सुबह का बासी यूरिन लेना है और उससे आपको दो तीन बूंद किट में डालना है और आपको देखना है कि अगर दो लाइन आ जाती हैं तो आप प्रेग्नेंसी टेस्ट कंफर्म है, पॉजिटिव है, और नहीं आती, एक लाइन आती है तो निगेटिव है, ठीक है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, आपको पता चल सकता है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें ताकि कोई भी इन गलत फहमियों में ना रहे, सही इन्फॉर्मेशन उनको मिले। और आगे जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि आपको इसी तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। आपको सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने की हम पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye and take care.